Hello दोस्तों, भाई कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही यूनिक सी recipe लेकर आई हूँ। ये recipe ना ही आज से पहले आपने कभी खाई होगी और ना ही कभी बनाई होगी। ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही इजी सी बनके, बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है। बहुत ही जल्दी तो ये बन जाती है और आप इसे चाहें तो अपने breakfast में बना सकते हैं या तो आप शाम की चाय के साथ आप इसे बना सकते हैं। बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो आज हम बनाने जा रहे हैं ब्रेड से बना एक बहुत ही यूनिक सा नाश्ता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। तो सबसे पहले हम यहाँ ले रहे हैं वाइट ब्रेड। आप चाहें तो मल्टीग्रेन ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप ब्राउन ब्रेड का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब हमने ब्रेड को रफली तोड़ लिया है और अब हम इसे मिक्सी के जार में डाल के इसका एक breadcrumbs बना लेंगे हम इसकी। तो आप यहाँ देख रहे हैं हमने इसके ब्रेड क्रम्ब बना लिए हैं और इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। और इसी के साथ यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ एक कटोरी चावल का आटा। यहाँ पे मैंने नॉर्मल चावल को लेकर मिक्सी में ग्राइंड कर लिया है और उसे आटा बना के इसके बीच में डाल दिया है। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूंगी एक बड़ा चम्मच बेसन का। बेसन से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा इसका। और साथ ही साथ यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ तीन से चार चम्मच दही के और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे दही डालने के बाद। और यहाँ मैं यूज़ कर रही हूँ बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्ची का यूज़ किया है। और इसी के साथ हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। और यहाँ पर मैंने लिया है थोड़ा सा कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता को इस तरह मैं तोड़ के इसके बीच में डाल रही हूँ। कड़ी पत्ता से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपके पास कड़ी पत्ता ना हो तो आप धनिया भी इसके बीच में डाल सकते हैं। और अब हम इसे अच्छे से पानी डाल के मिक्स एक बैटर बना लेंगे। तो हमने पानी का यूज़ यहाँ पर बहुत ही ध्यान से करना है। धीरे धीरे करके हम इसके बीच में पानी डालेंगे। एकदम आप बहुत सारा पानी इसके बीच में ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके पानी आप इसके बीच में डालें और इसे अच्छे से मिक्स करें। हमें यहाँ पर बहुत ही पतला बैटर नहीं बनाना, हल्का गाढ़ा बैटर ही बनाएंगे हम यहाँ पर। इसी के साथ मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच नमक और आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा यहाँ पर मैं हल्दी पाउडर का यूज़ कर रही हूँ, इससे बहुत ही अच्छा कलर आएगा। और यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर डालने से बहुत ही अच्छा एक खट्टा सा टेस्ट आएगा इसके बीच में। तो अब हमने इसमें सारे मसाले डाल दिए हैं और इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप चावल के आटे की जगह सूजी का भी यूज़ कर सकते हैं, पर सूजी का जब आप बनाएंगे तब आपको थोड़ी देर के लिए इसे डिप करके रखना पड़ेगा। दही के साथ सूजी को थोड़ी देर के लिए रखना पड़ेगा ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए।
अब हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं इनो का। आप इनो की जगह बेकिंग सोडा भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने आधा पाउच इनो का डाला है और इसके ऊपर से थोड़ा सा पानी डालेंगे, बिल्कुल ज़रा सा पानी, ताकि जो इनो है हमारा थोड़ा सा एक्टिव हो जाए इसमें। और इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। आप यहाँ पर बैटर देख रहे हैं, बहुत ज़्यादा पतला बैटर नहीं है हमारा, हल्का गाढ़ा ही बैटर हमने यहाँ पर बनाना है। तो आप इसी तरह का बैटर बनाएं। आप चाहें इसमें अपनी पसंद की कोई भी वेजिटेबल डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने प्याज और हरी मिर्ची का यूज़ किया है। इसकी जगह आप कोई भी जो वेजिटेबल्स आपको अच्छी लगती हैं, आप कैप्सिकम भी डाल सकते हैं, कैरेट भी डाल सकते हैं बीच में। अब हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं एक कढ़ाई या कोई भी आप पैन का यूज़ कर सकते हैं और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और साथ ही साथ यहाँ पर मैं डालूंगी थोड़े से सरसों के दाने और कड़ी पत्ता तोड़कर हम इसके बीच में डाल देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए हम पकाएंगे। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं जो सरसों के दाने हैं और कड़ी पत्ता है अच्छे से वो पक चुके हैं और अब हम अपने बैटर को इसके ऊपर डाल देंगे। बैटर डालते टाइम आपको ध्यान रखना है बैटर को आपने अच्छे से सेट करना है। अच्छे से सेट करते हुए आप बैटर इसके बीच में डालें। एक बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। तो आप यहाँ देख रहे हैं मैंने इसे अच्छे से फैला दिया है और पूरा एक जिस तरह हम चिला बनाते हैं उसी तरह मैंने इसे शेप दी है। तो अब हम इसे नीचे की तरफ से पकने देंगे और ऊपर से हम इसे कर देंगे कवर ताकि ये अच्छे से पक जाए। और गैस का फ्लेम आपको ध्यान रखना है कि मीडियम फ्लेम होना चाहिए। जितनी देर ये यहाँ पर कुक हो रहा है तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि अब हम इसे तड़के वाले पैन में कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक तड़के वाला पैन का यूज़ कर रही हूँ और इसमें वही सेम प्रोसीजर हम करेंगे। पहले डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और इसके ऊपर से हम डालेंगे सरसों के दाने और थोड़ा सा कड़ी पत्ता और इसके ऊपर से अपना बैटर डाल देंगे। बैटर को आप बड़े ध्यान से अच्छे से फैलाते हुए डालें। तो अब आप इसे एक तरफ से अच्छे से कुक होने दें, उसके बाद ही आप इसे साइड पलट के दूसरी तरफ से कुक करें। तो जितनी देर ये यहाँ पर कुक हो रहा है तो चलिए हम चलते हैं वापस अपनी कढ़ाई में जो हमने बैटर को डाला था और बनाया था। तो अब आप यहाँ पर देखेंगे कि हमने इसे एक तरफ से अच्छे से पका लिया है और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ये एक तरफ से अच्छे से कुक हो जाए उसके बाद ही आप इसकी साइड पलटिएगा। तो अब हम इसकी साइड पलट लेते हैं। तो अब यहाँ देखेंगे मैंने इसकी साइड पलट ली है और बहुत ही बढ़िया सा इसका टेक्सचर आया है। तो आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छे से ये क्रिस्प हो गया है, बहुत ही अच्छे से कुक हो गया है ये हमारा जो हमने ब्रेड से नाश्ता बनाया है। और उसके ऊपर से अगर आप देखेंगे राई और कड़ी पत्ते का बहुत ही अच्छा सा एक फ्लेवर आ रहा है। तो अब हमने इसे साइड पलट के नीचे की तरफ से भी बहुत ही अच्छे से कुक करना है, जिस तरह हमने इसे ऊपर से कुक किया है। और आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छा कलर आया है इसका। तो उसी तरह हम इसे साइड पलट के भी दूसरी तरफ से भी अच्छे से कुक होने देंगे।
तो अब यहाँ पर आप देखेंगे कि दोनों हमने यहाँ पर अच्छे से बनाकर तैयार कर लिए हैं, दोनों को हमने अच्छे से कुक कर लिया है। और अगर मैं आपको दिखाऊं तो एक हमने बनाया था तड़के वाले पैन में, तो वो हमने छोटे साइज़ में बनाया है। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि बहुत ही बढ़िया सा हमारा ब्रेड से बनकर ये नाश्ता तैयार हो चुका है। बहुत ही कम ऑयल में, बहुत ही कम समय में ये नाश्ता हमारा बनके तैयार हो जाता है। तो आप यहाँ देखेंगे जो हमने इसके बीच में सरसों के दाने डाले थे और कड़ी पत्ता डाला था, तो बहुत ही बढ़िया सा कलर निखर कर आ रहा है इसका और बहुत ही बढ़िया सा हमारा ये क्रिस्पी क्रिस्पी नाश्ता बनके तैयार हो चुका है।
तो देखा आपने, बहुत ही यूनिक सी recipe हमारी बनके तैयार हो चुकी है। तो कैसी लगी आपको हमारी ये recipe? आप चाहें तो इसे शाम की चाय के साथ बनाकर खा सकते हैं या आपको जब भी भूख लगे आप बना के खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है और कोई जज भी नहीं कर पाता कि हमने इसे ब्रेड से बनाया है। तो कैसी लगी आपको हमारी recipe, इसे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इसी तरह अपना प्यार देते रहिए। जल्दी मिलते हैं एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।